हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे एक water heater. तो दोस्तों वीडियो को एंड तक जरूर देखें, मैं आपको पूरी सेफ्टी बताऊंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं मैंने डेढ़ एम एम का एक पीवीसी पाइप ले लिया है। साइज आप इतना रखें ताकि एलिमेंट इसमें पूरा आ सके, एलिमेंट का पूरा जगह हो सके इसमें। तो दोस्तों सबसे पहले इसमें दो होल कर लेंगे, एक यहाँ होल कर लेंगे और एक यहाँ पे, ये देख सकते हैं। तो चलिए पहले होल कर ले। तो दोस्तों मैंने इसमें दोनों होल कर दिए। तो दोस्तों इतना होल करना ताकि इस टाइप के नट बोल्ट इसके अंदर लग सकें। तो चलिए ये दोनों नट बोल्ट को एक इस होल में और एक इस होल में लगा देता हूँ। बहुत ही अच्छे से आपको नट बोल्ट को लगाना है और बहुत ही टाइटली। और दोस्तों आप थोड़ा हैवी पीवीसी पाइप का यूज़ करिए, ये थोड़ा नॉर्मल पीवीसी पाइप है कमज़ोर, ताकि ये पानी ज़्यादा गर्म हो तो ये मेल्ट ना हो पीवीसी पाइप। चाहे तो आप लकड़ी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब इसको, ये दोनों नट बोल्ट को इसके अंदर लगा देते हैं यही होल में। ये देखिए दोस्तों मैंने अच्छे से लगा दिए इसमें दोनों नट बोल्ट। तो दोस्तों अब इसमें एलिमेंट लगाएंगे। तो चलिए एलिमेंट मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों ये है वो एलिमेंट। ये दोनों नट बोल्ट इसी के साथ आए थे। ये एलिमेंट जो खाना बनाने वाला heater होता है वही एलिमेंट है। ये आपको मार्केट में इजीली बीस पच्चीस रुपये में मिल जाएगा। तो आपको सिंपली क्या करना है कि ये देख सकते हैं, ये होल को आप इजीली देख सकते हैं, ये होल को इस बोल्ट के अंदर डाल देना है और इस एलिमेंट को आपको चारों साइड राउंड करके इस तरह से लगा सक लगा देना है। अच्छे से इसको लगा देना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ तक लपेटने के बाद ये देख सकते हैं, ये लपेटने के बाद ये होल को इसके अंदर डाल देना है, इस बोल्ट के अंदर। इस बोल्ट के अंदर डाल के आपको अच्छे से इक्वल मिला देना है पूरे में। तो पूरे में आपको इक्वली मिला देना है। तो चलिए मैं मिला देता हूँ। ये देख सकते हैं दोस्तों मैंने अच्छे से मिला दिया, दोनों हर एक साइड में इक्वल कर दिया। तो दोस्तों इसका मैंने होल इसलिए नहीं बंद किया क्योंकि इसके अंदर पानी जाएगा तो अच्छे से ये पानी के अंदर डूबा रहेगा, नहीं तो ये पानी के ऊपर ही छपिल जाएगा। मैंने इसको पहले भी एक बार बना के देखा तो पानी के ऊपर ही छपिल जा रहा था इसका होल बंद करने से। तो आपको भी होल रहने देना है और आप थोड़ा हैवी पीवीसी पाइप का यूज़ करें, उसका भी होल नहीं बंद करें। तो दोस्तों ये नेक्रोम वायर आपको मैंने बताया कि खाना बनाने वाले heater में यूज़ होता है वही है। तो अब इसको पावर देने के लिए ये देख सकते हैं, इसमें एसी 220 वोल्ट देना है। तो एक वायर यहाँ पे कनेक्ट करना है और एक वायर यहाँ पे। चलिए मैं इसमें हैवी वायर कनेक्ट करना है दोस्तों, ऐसा वायर कनेक्ट करना है ताकि वो ज़्यादा एम्पियर और वाट लोड ले सके। चलिए मैं वायर कनेक्ट कर देता हूँ।
ये देख सकते हो दोस्तों, मैं इस वायर का यूज़ करूँगा। ये थोड़ा नॉर्मल वायर है, आप थोड़ा और भी ज़्यादा हैवी वायर का यूज़ करें, मैंने आपको पहले भी बता दिया। चलिए एक ये ब्लैक और रेड है, ये दोनों को यहाँ पे एक कनेक्ट कर देता हूँ और एक यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ। चलिए मैं कनेक्ट कर देता हूँ। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, इस तरह से आपको अच्छे से इसमें दोनों वायर कनेक्ट कर देने हैं। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, मैंने इसमें एक हुक टाइप का लगा दिया एल्यूमिनियम वायर का यूज़ करके, ताकि जब हम इसको पानी गर्म करने के लिए डब्बे में रखें तो इसके सरफेस पे टक टच ना हो, इसको हम कहीं लटका दें डब्बे के कॉर्नर में ही, ताकि ये नीचे टच ना हो, जिससे डब्बा भी हमारा जलेगा नहीं, सिर्फ पानी ही हीट होगा। तो चलिए मैं अब आपको चेक करके दिखाता हूँ, बहुत ही अच्छा हीट करता वाटर को। तो आप ये देख सकते हो दोस्तों, मैंने पानी ले आया, ये थोड़ा कम को कम ही पानी लाया ताकि आज जल्दी से पानी हीट करके दिखा सकूँ। ये बहुत ही तेज़ी से पानी हीट करता है, मैं आपको यहीं पे लाइव चेक कराऊंगा। ये देख सकते हैं ये नॉर्मल वाटर है, मैं छू कर भी दिखा रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों, अब इसके अंदर ये एलिमेंट डालते हैं। ये एलिमेंट को अच्छे से डालना है। ये देखिए दोस्तों, मैंने इस तरह से इसके अंदर ये एलिमेंट डाल दिया। देखिए ये हुक इसलिए लगाया ताकि इसके अंदर मैं लगा सकूँ। ये एलिमेंट का ये वायर है जो सो डिब्बे के सरफेस पे टच नहीं होना चाहिए, कोई सा भी डिब्बा हो। और आपसे मैं यही कहूँगा कि आप प्लास्टिक डिब्बे का यूज़ करें, उसमें इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होती। आप लोहे का डिब, कोई बाल्टी वाल्टी का यूज़ ना करें ताकि आपको शौक ना लगे। तो चलिए, और आप एक बार में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में पानी को हीट कर सकते हैं। तो मैं अब इसको इलेक्ट्रिसिटी देता हूँ, एसी 220 वोल्ट। तो दोस्तों इसको इलेक्ट्रिसिटी में लगाने के बाद ही आप इसको टच भी ना करें, ना ही पानी को टच करें, ना ही डिब्बे को। तो चलिए मैं अब इसका स्विच ऑन करता हूँ। आप पहले प्लग खोल लें, उसके बाद ही पानी या फिर ये एलिमेंट को टच करें या तो डिब्बे को। तो चलिए देखिए, ये देखिए दोस्तों, मैंने इसका इलेक्ट्रिसिटी ऑन कर दिया। आप देख सकते हैं बुलबुले उठने चालू हो गए। आपको इजीली दिख रहा होगा, बहुत ही ज़्यादा बुलबुले आ रहे हैं। ये देखिए, ये कम क्वांटिटी में पानी है इसलिए बहुत ही ज़्यादा बुलबुले आ रहे हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों, आप हमेशा ज़्यादा क्वांटिटी में पानी का पानी गर्म करें इससे। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा बुलबुले आ रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा बुलबुले आ रहे हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा बुलबुले उठने चालू हो गए। तो दोस्तों आप इसको छुएँ ना जब इलेक्ट्रिसिटी ऑन हो, आप इसका प्लग खोल लें। मैं दिखाता हूँ आपको किस तरह से करना है। अब जब ये लाइन में लगाओ 220 वोल्ट एसी में, तो आपको छूना भी नहीं है इसको। देखिए इस तरह से आपको स्विच बंद कर लेना है सबसे पहले, और ये प्लग को खोल लेना है। ये देखिए दोस्तों, अब अब ये सेफ़ है। मैंने इस प्लग को खोल दिया तो अब ये सेफ़ है। ये मैं आपको छूकर भी दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, पानी बहुत ही ज़्यादा हीट हो चुका है इतने ही देर में। आपके सामने था जो भी था, बहुत ही ज़्यादा हीट हो चुका है। तो दोस्तों आप इसी तरह से बना सकते हैं बहुत ही ईजिली। और आपको मैंने जो सेफ्टी बताई उसका ज़रूर ध्यान रखें, नहीं तो आपको इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है। और बच्चों से दूर रखें इसको। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल पर न हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.